Hi twelfties, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं tabita और गाइस आज के इस वीडियो में हम लोग India China Pakistan की डेवलपमेंट देखेंगे। और डेवलपमेंट किस वे में देखेंगे? Human Development के बहुत सारे इंडिकेटर्स होते हैं, उन्हें हम देखेंगे। तो सबसे पहले स्टार्ट करने से पहले गाइस, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो तो आपको पता है मैं क्या कहने वाली हूँ। चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को प्रेस करो फॉर न्यू मोर वीडियोस। और अगर ये वीडियो पसंद आती है तो लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना और कमेंट करना। और फिर भी अगर कोई डाउट मन में रह जाता है तो youtube पर कमेंट के थ्रू या फिर इंस्टाग्राम पर आईडी है Tabitamassey, वहां जब मन चाहे आप मैसेज करके पूछ सकते हो। अब गाइज हम बढ़ते हैं अपने चैप्टर की ओर, जो कि indian economy class 12th का है, जिसमें हम कंपैरेटिव डेवलपमेंट एक्सपीरियंस देख रहे हैं India का उसके नेबर्स China और Pakistan के साथ। यहाँ पर हम वो इंडिकेटर्स पढ़ेंगे जो Human Development को दिखाते हैं। तो सबसे पहले Human Development होती क्या है, तो नाम से ही आपको पता चल रहा है कि उस कंट्री के ह्यूमन का डेवलपमेंट Human Development होता है। तो कैसे, अगर वहाँ के देश के लोग पढ़े लिखे हो जाए इट मीन्स वहाँ पे डेवलपमेंट हो रही है। अगर वहाँ पे देश में गरीबी कम हो जाए तो इट मीन्स वहाँ डेवलपमेंट हो रही है। वहाँ का हेल्थ सिस्टम अच्छा हो जाए, वहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर में रोड, इलेक्ट्रिसिटी, साफ पानी अगर मिलने लग जाए तो यानी कि वो देश तरक्की कर रहा है। तो आज हम India को कंपेयर करेंगे China और Pakistan के साथ कि तीनों देशों की डेवलपमेंट कैसी हो रही है, कौन किससे आगे और कौन किससे पीछे है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें Human Development इंडेक्स से, जो कि वैल्यू गिवन है गाइस हम लोगों को, तो अगर हम China की बात करें तो China का इंडेक्स है 0.738, जबकि India का है 0.624। इसके बाद अगर Pakistan की बात करें 0.550, तो China का हमसे ज़्यादा है और India का फिर आता है, फिर देन Pakistan का है। अगर हम रैंक की बात करें जो कि Human Development के बेस पर रैंक निकाला गया है, तो China all over the world 91 नंबर पर आ रहा है एंड India 135 पर है, जबकि Pakistan 148 पर है। तो आप देखोगे कि दोनों से ये पता चलता है कि China पहले, फिर India है, देन उसके पीछे Pakistan है। बट China और India के बीच में जो गैप है वो बहुत ज़्यादा है। Life, life expectancy and birth होता क्या है गाइस, यानी कि एक एवरेज, अ, जो लाइफ है एक पर्सन कितनी जीता है, कितने साल वो जिंदा रहता है। तो अगर हम China की बात करें सबसे पहले तो वहाँ पर 76 ईयर की एक पर्सन की एवरेज लाइफ है। और जबकि हमें ये चीज़ पता है कि China में सबसे ज़्यादा ओल्ड पीपल मिलते हैं, तभी वहाँ पर हुआ कि भाई आप बच्चे करो और थोड़ी सी यंग पॉपुलेशन भी वहाँ पे होनी चाहिए। तो China में जो एवरेज नंबर ऑफ लाइफ है वो 76 ईयर है, जबकि India की 68.3 है एंड Pakistan की 66.4 है। तो China का तो काफ़ी अच्छा है, लेकिन India और Pakistan के बीच ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। अगर हम बात करें मीन ईयर ऑफ स्कूलिंग की, तो मीन मतलब एवरेज हो गया, तो एवरेज स्कूलिंग टाइम कितना होता है कंप्लीशन का पूरी पॉपुलेशन का जो 15 या 15 साल से ज़्यादा है, तो China का 7.6 है India का 6.3 है, Pakistan का 5.1 है। तो सेम पैटर्न है गाइस, China नंबर वन, पीछे उसके India है और उसके पीछे Pakistan है। अब अगर हम बात करें जीडीपी पर कैपिटा की, तो जीडीपी की अगर हम बात करें तो 14,400 China की है, जबकि India की कितनी है 6,092 एंड Pakistan की है 4,866, जो कि ह्यूज डिफरेंस है बिटवीन China एंड India, बहुत ज़्यादा डिफरेंस है, डबल से ज़्यादा का डिफरेंस है, जबकि Pakistan और India के बीच में थोड़ा डिफरेंस है, तो हम लोगों को इम्प्रूवमेंट करने की नीड है। इसके बाद अगर बात करें पीपल बिलो पॉवर्टी लाइन, जो कि 3.10 डॉलर पर डे निकाला है, आपको पता है यूनिवर्सली डॉलर एक्सेप्टेड होता है, तो डॉलर के बेस पर यहाँ पे निकाला है, तो हमारी कितनी पॉपुलेशन है गाइस जो पॉवर्टी लाइन के नीचे है। तो India की अगर मैं बात करूँ 37%, China 32% एंड Pakistan 44%, तो यानी कि सबसे कम पॉपुलेशन 32% इनकी नीचे है, जबकि India की उससे ज़्यादा है एंड Pakistan की उससे ज़्यादा है। अगर हम बात करें इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट, यानी कि जो नवजात बच्चे होते हैं जो एक साल के भी नहीं होते और उनकी डेथ हो जाती है, पर थाउजेंड में कितने बच्चे हैं जो China में जिनकी डेथ होती है, तो सिर्फ नाइन है, जो कि एक अच्छा, मतलब मैं अच्छा तो नहीं बोलूँगी, बच्चे तो नहीं डेथ होनी चाहिए, बट नाइन नंबर बहुत कम है जो कि सही है। लेकिन India की अगर हम मैं देखूँ तो हज़ार बच्चों में से थर्टी एट न्यू बॉर्न बेबीज़ की डेथ होती है हर हज़ार बच्चे में से, ठीक है। और Pakistan में ये आंकड़ा और ज़्यादा है जो कि 66 है, जो कि बहुत इम्प्रूव करने की ज़रूरत है। इट मीन्स हेल्थ सिस्टम को हमें इम्प्रूव करने की ज़रूरत है कि जो नवजात बच्चे उनकी डेथ ना हो। इसके बाद अगर हम बात करें मेटरनल मोर्टेलिटी रेट, और ये है पर लाख में, वन लाख में, एक लाख औरतों में जब प्रेगनेंसी के समय पर कितनी औरतों की डेथ हो जाती है, तो China में 27, एक लाख औरतों में 27 औरतों की डेथ होती है, जबकि India में अगर हम देखेंगे तो गाइस काफ़ी ज़्यादा है, 174 है, और Pakistan भी हमारे लगभग बराबर 178 है। तो दोनों India एंड Pakistan में काफ़ी ज़्यादा नंबर है जिसे इम्प्रूव करने की ज़रूरत है, जबकि China का 27 है जो कि ठीक है, यानी कि China का हेल्थ सिस्टम बहुत अच्छा है, इन चीज़ों को देखकर लगता है, ठीक है। इसके बाद अगर मैं बात करूँ population using a improved sanitation, तो कितनी परसेंट पॉपुलेशन है जो इम्प्रूव्ड सैनिटेशन को यूज़ करती है, तो China में 77%, ठीक है, India में सिर्फ 40%, India को बहुत इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है, जबकि Pakistan में 64% है। इसीलिए जब मोदी आए थे तो उन्होंने घर घर शौचालय का अभियान स्टार्ट किया था कि भैया इन चीज़ों को ठीक करो। इसके बाद अगर हम बात करें कि कितने कितनी पॉपुलेशन है गाइस जिसे इम्प्रूव वाटर मिलता है, तो China में 96% है, India में 94 है एंड Pakistan में 91% है, जो कि अच्छा है तीनों ही देशों में। इसके बाद हम बात करें कितनी परसेंटेज है हमारे यहाँ पर अंडर नरिश्ड चिल्ड्रन की, यानी कि जिन चिल्ड्रंस को, बच्चों को प्रॉपर खाना नहीं मिल पाता, न्यूट्रिशन नहीं मिल पाता। तो China में नाइन परसेंट है, India में थर्टी नाइन परसेंट है एंड Pakistan में फोर्टी फाइव परसेंट है। तो इन चीज़ों पर बहुत काम करने की ज़रूरत है India और Pakistan को। जब भी कोविड का डेटा सुनाया जाता था ना कि इतने पर्सन की डेथ हो गई इतने, तो मैं हमेशा मेरे मन में एक चीज़ आती थी कि कई बार इस डेटा को भी खोल के देख लेना चाहिए हमारे देश को कि कितने बच्चे हैं जो मरते हैं, कितने बच्चे हैं जो खाना ना मिलने की वजह से मरते हैं, कितने बच्चे हैं ऐसे जिनको प्रॉपर खाना नहीं मिल पाता। हमें उस पर ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है। तो कोविड का डेटा भी ना तब छोटा लगने लग जाएगा जब हम अपने देश की इन समस्याओं पर काम करेंगे। सो गाइज ये जो Human Development इंडेक्स था ये 2016 के डेटा पर डिपेंड है, ठीक है, मतलब 2016 के डेटा से लिया गया है। आई होप आप लोगों को समझ आया होगा। आपने कंट्रीज़ को देखा कि China किस तरीके से उसने अपने आप को इम्प्रूव किया है और आगे है India से भी और Pakistan से भी। तो आई होप गाइज इन चीज़ों से हमें नॉलेज काफ़ी मिली होगी और अगर फिर भी कोई आपके मन में डाउट है तो इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हो। आईडी है Tabita Massey. Thank you.